चलिए इन चीज़ों को ऐसे व्यवस्थित कीजिए जिस ऋतु में ये आपको अधिक मिलते हैं। मक्का, खीरा, आम, लीची, संतरा और गाजर। अब आता है उत्तर देने का समय। सबसे पहले भुट्टा अमूमन हमें गर्मियों के समय में मिलता है। वैसे ही खीरा भी हमें गर्मियों में मिलता है और आम तो आप सबको मालूम है हमें गर्मियों में ही मिलता है। वहीं लीची हमें बारिश के समय में दिखाई देते हैं और संतरे हमें सर्दियों में मिलते हैं और वैसे गाजर भी हमें सर्दियों में मिलती है। तो हर सब्जी और फल के उगने का एक निश्चित ऋतु है, क्योंकि हर ऋतु में तापमान, बारिश और आर्द्रता अलग-अलग होते हैं और हर फसल की ज़रूरत भी इनके अनुसार अलग-अलग होती है। और इसी आधार पर हमने दो ऋतुओं में बांटा है, जो कुछ इस प्रकार है, रबी और खरीफ। अगर हम रबी ऋतु की बात करें, यह ऋतु नवंबर से लेकर अप्रैल तक और जिसमें पाई जाने वाली कुछ फसलें हैं गेहूं, सरसों या अलसी इत्यादि। वहीं खरीफ ऋतु की बात करें तो यह जून से लेकर अक्टूबर के बीच में उगाई और काटी जाती है और इसके कुछ मुख्य फसलें हैं धान, मक्का और सोयाबीन। इन दोनों के अलावा चारा फसलें होती हैं जिनमें बरसिम, जई और सुडान ग्रास हैं जो जानवरों को खिलाने के लिए उगाई जाती है। अब इसी आधार पर एक प्रश्न कीजिए, निम्न में से कौन सी एक रबी फसल है? धान, मक्का, सोयाबीन या अलसी? इसका सही उत्तर है अलसी। अलसी एक रबी फसल है। इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।